हालो फ्रेंड साओधी अरब से बहुत बड़ी न्यूज आ रही है दोस्तों लोकडाउन खतम हो गया है लेकिन कहां खतम हुआ है साओधी अरब में कौन से सहर में खतम हुआ है किस जगह खतम हुआ है क्या सभी जगह हो गया है तो दोस्तों से लिए मैं बताता हूं आपको कि लोगडाउन कहां पे खतम हुआ है कहां पे ओपन कर दिया है सब कुछ खुल गया है तो दोस्तों आगे बढ़ू से पहले बता दूँ अगर आप साओधी अरब में रहते हो तो साओधी अरब की पलपल की अपडेट पलपल पाने के लिए चेनल को सब्सक्राइब कर तो साथ म सबसे पहले समाचार मिलते रहे हैं और हां दोस्तों वीडियो देखने के एपने दोस्तों के साथ से जरूर करना तो खबर इस तरह है साओधी अरब में बीमारी के मामने में थोरी कमी दिखाई दे रही है यही कारणे के साओधी अरब के दो जीलों से लोग-डाउन को आश पूर्स सभी जगह लगडाउन लगा गया था लेकिन अब अन्तरी मंतराले के अधिकारी शुतर ने बताया कि अलसा के अल-फैसलिया वह इस दो जगह से लगाए गए एतियाती तोर पे तरीकों से स्वास्त निकायों की सिफारिश के बाद लोगडाउं को हटा लिया गया है दोस्तो साथ में सुबह 9 बजे से 5 बजे तक घर से बाहर निकलने की अनुमति मिलेगी अधिकार्योंने बताया कि इन दोनों जिलों में नागरिकों को कुछ रियाइटी दी तथा कुछ सर्तों के साथ गर से बाहर निकलने की इजाज़त दी गई है स्वास्थी लोगडाउन हटने के बाद नागरिकों को सवेरे नौ बज़े से साम पांच बज़े तब बाहर निकलने की अनुमती है उसके बाद नहीं है बीमारी को तेजी से फैलने के लिए सब्सक्राइब को इन दो चेतरों में 24 गंटे का कर्फियों फिर लोगडाउन लगाया था सवधी अरभ में अभी तक 30,251 से भी जादा मामले आ चुक है और 200 से भी जादा लोगों की मिर्ति हो चुकी है पिछले महीने के आंट में किंग सल्मान बिन अब्दुल अजीद ने पवितर सहर मक्का में 24 गंटे का लोगडाउन करते हुए रास्ट व्यापी कर्फियों का आंसी रूप से हटाने का आदेश दिया था आंसी रूप से अटाए गए प्रतिबंद 14 महीं तक जारी है दोस्तों और उसके बार आगे की कोई कारवाई होती है कोई डीटेल आती है